आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। गजब इंटरनेशनल स्कैंडल। भैया गाँव में स्कैंडल होते हैं, बॉलीवुड में स्कैंडल होते हैं, सरकार में स्कैंडल। अरे ये यूनाइटेड नेशन ने स्कैंडल किया है 60 मिलियन डॉलर का। क्या बात है, कितना रुपया है बताओ? एक डॉलर इक्वल टू कितना? 77 रुपए है। तो एक मिलियन डॉलर, एक मिलियन कितना हो गया? 10 लाख, ठीक है। एक मिलियन डॉलर कितना हो गया? मैं बता दे रहा हूं, कैलकुलेशन खुद से कर लेना, क्योंकि बहुत को मिलियन डॉलर बिलियन डॉलर में प्रॉब्लम होती है। बेटा UPSC की तैयारी कर रहा हूं तो सबसे पहले ये जान लो। तो इसको 77 से मल्टीप्लाई कर दो तो कितना हो गया? कितना हो गया? लगभग 700 करोड़ के आसपास, ठीक है ना। तो भाई इतना ज्यादा, इतना बड़ा जो है वो स्कैंडल हुआ है। ओके, तो भैया इतना बड़ा स्कैंडल हो गया और हमको पता भी नहीं चला। 700 करोड़ के स्कैंडल नहीं हुआ, मैं एक मिलियन डॉलर बता रहा था, ये तो भाई 60 मिलियन डॉलर है। तो कितना हो गया ये? तकरीबन ये 4000 करोड़ के आसपास स्कैंडल हो गया ये। तो अरे बाप रे, 4000 करोड़ का स्कैंडल, बाप रे, ठीक है। तो अब इसमें क्या है? लोन, यूनाइटेड नेशन देता है लोन। अब यूनाइटेड नेशंस ने लोन दिए, Goa में घर बनाएँगे। काश मेरा भी Goa में घर होता, काश। तो Goa में घर बनाएँगे और ये लोन इन्होंने बांटे मस्त। अब ये ढाई मिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट था अफोर्डेबल हाउसेज इन इंडिया 2019 में। अभी तक इतना पैसा गया कहां पता ही नहीं। United Nation Office for Project Services UNOPS इससे डील करता है। ये जो इस तरीके के ऑपरेशनल प्रोजेक्ट्स होते हैं ना, मतलब कि भैया बोल दिया घर बनाएँगे, पैसा दे दिया घर बना दिया, तो इन सबसे ये डील करता है। अब ये जो पूरा का पूरा पैसा है, they had interested entire sum, जो पैसा मिला है ना, पूरा का पूरा पैसा एक सिंगल ब्रिटिश बिजनेसमैन को दिया है, और अब 22 मिलियन डॉलर की बैड डेट है। समझ रहे हो? पैसा जो है भाई देखिए, ये प्रोजेक्ट के लिए पैसा किसको दिया? जहाँ देना है उसको नहीं दिया, Goa, Goa की सरकार को देना चाहिए था, उनको नहीं दिया, इनको दे दिया। ले लिए लोन और पैसा वापस भी नहीं किया। बैड डेट, बैड डेट क्या होता है? लोन लिया, पैसा नहीं लिया। ये हिसाब किताब है, न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट है ये। तो ये इंडियन एक्सप्रेस का शानदार एडिटोरियल है। तो सिंगापुर बेस्ड फर्म, जिनको कौन ओन करते हैं? डेविड केंड्रिक, जिनके ऊपर चार्ज था कि कम से कम 50,000 घर बनाएँगे ये, ढाई मिलियन डॉलर की, कम से कम इतनी, इतने जो पैसा है 2.5 मिलियन डॉलर, ठीक है, इतना इसके ये घर बनाएँगे Goa में। यूनाइटेड नेशन डॉक्यूमेंट्स ने ये शो किया है कि इतने पैसे के घर बनेंगे।
दिल्ली के कपल अमित गुप्ता और आरती जैन, ये इस फर्म के डायरेक्टर हैं। ठीक है, इनकी फर्म का नाम क्या है? Sustainable housing solutions private limited, जो कि घर बनाती हैं। ये बता रही हैं कि भैया देखो हमको तो कोई प्रॉफिट है नहीं हुआ, जीरो रेवेन्यू है, आप प्रॉफिट छोड़िए, हमारा सत्ताईस हजार करोड़ का तो आ, मतलब सत्ताईस हजार करोड़ कह रहा हूं, सत्ताईस हजार दो सौ उन्यासी रुपए का तो लॉस है दो हजार बीस इक्कीस में। ठीक है, promotion time NCERT polity live आ गया है, फटाक से आ जाओ बेटा। एमडब्ल्यूएफ क्लास होगी, एक जून से क्लास शुरू होगी, मैं पढ़ाऊंगा, टेस्ट सीरीज और लाइव क्लास होगी बेटा। ये स्मार्ट बोर्ड पे बहुत मजा आने वाली है। कंबाइंड NCERT का मैं आपको रिकमेंड करूंगा कोर्स परचेज करो, क्योंकि अभी जब हिस्ट्री का अपडेट होगा ना तो प्राइसेस थोड़े बढ़ जाएंगे। अभी बीस मई तक हमने NCERT कूपन कोड निकाला है, पच्चीस प्रतिशत ऑफ में खरीद लो। तो प्रोजेक्ट जो है it was under sustainable infrastructure impact investment initiative. Sir ई का है, अभी हम बताते हैं थोड़ी देर में। अभी हम बढ़िया से इसकी पीपीटी आपको StudyGlows के टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, मैं वो पिक्चर से समझा दूंगा आपको। ठीक है, दो हज़ार अठारह में इसको लॉन्च किया था और ये वाला इस प्रोजेक्ट को अब यूनाइटेड नेशन देख रहा है कि अच्छा हमने इतने पैसे दे दिए लेकिन घर कहाँ बनाए हैं, घर तो दिख ही नहीं रहे हैं, मैदान में बनाने के पैसे दिए थे, जमीनें खरीद डाली, लेकिन कहाँ है घर, किधर है, यहाँ तो कुछ नहीं दिख रहा है। तो जितनी भी कम, जो भी यूनाइटेड नेशंस ने पैसे दिए थे, ठीक है, अपनी पूरी फंडिंग ये जो केंड्रिक की कंपनीज थी इनको दी थी। अब भैया ये केंड्रिक महाराज तो निकले बहुत बड़े झोलू इंसान, इन्होंने तो पैसा ही गायब कर दिया। अब यूएनओपीएस के जो हेड हैं ग्रेटे फेरेमो, उन्होंने ऑलरेडी इस्तीफा दे दिया है, he had resigned. United Nations की बात हो रही है भाई, यूनाइटेड नेशंस की इतनी बड़ी संस्था, इतना बड़ा करप्शन, सब के सब शामिल है। जब पैसा दिखता है ना, when a person sees money, that much of money, my god, million dollar, I'll take a small part of it, not an issue. सब के सब करप्ट हो जाते हैं। ये है इनका एस थ्री आई मॉडल। इसमें private sector, government, public sector, bilateral donor सब के सब आएंगे। और उसके बाद इंफ्रास्ट्रक्चर, सस्टेनेबल इन्वेस्टमेंट, यहाँ पे यही यूनाइटेड नेशंस और ये सब लोग करेंगे, ठीक है। और उसके बाद फिर ये जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल इनिशिएटिव है, एसडीजी जो यूनाइटेड नेशन का चल रहा है, उसके तहत घर बनाए जा रहे हैं ताकि हर किसी को रहने के लिए तो कम से कम घर मिल ही जाए। तो अब Goa के एक सरकारी ऑफिशियल ने ये बोला, इंडियन एक्सप्रेस को कंफर्म किया कि भाई देखो एक प्रेजेंटेशन जो है वो हमको दिखाई गई थी बाई एस एच एस होल्डिंग्स, ठीक है, कि हाँ घर तो बनाएंगे हम Goa में। समझ रहे हो ना कि यूनाइटेड नेशन से पैसा इनको दिया और इन्होंने बोला कि भाई हमारे, हम तो लॉस में हैं, ठीक है। और अब Goa सरकार बोल रही है कि भाई इन्होंने हमको दिख, दिखाई थी, ऐसा नहीं है, they had shown us the presentation, लेकिन ऑफिशियल्स ने ये सवाल किया कि भाई सपोर्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे power, roads, they would be available for the housing units also.
Reservation, they also had reservation about how government could award such a large housing project to a private firm. बड़ी बात यह है कि प्रेजेंटेशन खाली दिखाई गई थी, लेकिन कोई टेंडर नहीं निकाला था, सीधा इनको दे दिया गया। एक बात बताओ, अगर कोई इतना बड़ा प्रोजेक्ट है तो उसके लिए टेंडर निकाला जाता है। फिर टेंडर आप समझ रहे हो, जैसे मैंने बोला कि भाई मेरा ऑफिस, मुझे StudyGlows का एक ऑफिस बनना है बढ़िया सा, तो मैं निकालूंगा टेंडर, मतलब मैं सरकार नहीं, मैं खाली आपको एक वो बता रहा हूं, एग्जाम्पल के उसमें बता रहा हूं। तो अब बहुत सारी कंपनीज आएंगी जो ऑफिस बनाती है। अब मुझे जिसका प्रपोजल सबसे बढ़िया लगेगा, जो सबसे सस्ते में मुझे करके देगा, मैं उसी को टेंडर दूंगा, है ना। लेकिन इसके लिए कोई टेंडर था ही नहीं, सीधा इनको दे दिया। ये चीज है, ये सरकार ने क्लेम किया। जो सरकारी ऑफिशियल बोला कि भैया नाम ना बताना हमारा, कोई बात। समझिए कि कोई भी लैंड को, कोई भी जमीन को आइडेंटिफाई ही, ही नहीं किया गया प्रोजेक्ट के लिए। इतनी बड़े घर बन रहे हैं, इतना पैसा देके घर बनाए जा रहे हैं, उसके लिए जमीन चाहिए, कुछ नहीं, सब फर्जी। डिस्कशन जो है वहां तक भी नहीं पहुंची जहां पे फंड शेयरिंग पैटर्न डिस्कस किया जा सके। आपको पता है फंड शेयर कैसे होंगे, कितना पावर में जाएगा, कितना रोड बनाने में जाएगा, कितना घर, कुछ भी नहीं, नथिंग, कितने का लैंड होगा, नथिंग वाज देयर। ऑफिशियल ने ये बोला है। अब गुप्ता जी बोल रहे हैं कि भाई Goa सरकार ने हमको अप्रोच किया था, यूएनओपीएस के बोले कि Goa सरकार ने हमको अप्रोच किया, एक एग्रीमेंट था, देयर वाज एन एग्रीमेंट। Goa सरकार फरवरी 2019 में एक एग्रीमेंट किया था और उसके बाद फिर मार्च 2019 आते आते एक सप्लीमेंट्री एग्रीमेंट जो है वो साइन किया गया। हमने कुछ ईमेल्स भेजे, ये गुप्ता जी बोल रहे हैं, हमने कुछ ईमेल्स भेजे क्योंकि भाई हम थोड़ी ना वहां पे जमीन देंगे, हमको तो गोवन सरकार देगी ना, Goa की सरकार हमको देगी, हम थोड़ी ना वहां पे जमीन खरीदेंगे। और हमने इनसे पूछताछ रखी, मतलब हमने सात आठ महीने तक इनसे पूछते रहे, भैया कब जमीन दे रहे हो, कब जमीन दे रहे हो। जब हमको रिस्पॉन्स नहीं मिला तो यूएनओपीएस ने हमको बताया कि भाई Goa जो है वो नहीं चाहते हैं घर बनाना, और अगर वो नहीं चाहते हैं, हम भी नहीं चाहते हैं घर बनाना, जो भी हमारे पास आएगा आए। और उस समय हमने छोड़ दिया Goa को, समझ रहे हो। मतलब एक तरफ Goa सरकार कह रही है कि भाई देखो ऐसा है कि हमको तो कोई ऐसा प्रेजेंटेशन दिखाई, लेकिन कुछ नहीं था, कुछ भी, कोई टेंडर नहीं निकला, कुछ भी नहीं निकला, फंडिंग शेयरिंग पैटर्न कुछ भी डिस्कस नहीं हुआ, कोई लैंड नहीं देखा। यहां पे जो फर्म है वो बोल रही है कि भैया देखो ऐसा नहीं है, हमने जो है, हमने गोवन सरकार से बात की और हमने, उन्होंने एग्रीमेंट तक साइन किया, लेकिन लैंड Goa हमको देगी, हम नहीं देंगे। तो हम उनसे लगातार फॉलोअप लेते रहे, लेकिन वो माने ही नहीं, तो हम क्या करें, हमने छोड़ दिया। फिर ये चीज है। स्टेट गवर्नमेंट के ऑफिशियल्स ने बोला है कि भाई ऐसा कोई भी प्रपोजल हमको नहीं दिया गया था, बेवकूफ किसी और को बताना, ठीक है, बनाना मतलब बताना, बनाना क्या होता है, बेवकूफ किसी और को बनाना, हमको, हमको ना बनाओ, समझे? पागल लगते हैं क्या तुमको? प्रोजेक्ट कुछ नहीं था, अगर ऐसा होता, हम पागल हैं, हम गधे हैं जो तुम हमको इतने सारे घर दोगे और हम बोलेंगे नहीं फ्री फंड के घर है भैया, क्यों नहीं बोलेगा कोई? <laughs> जबरदस्ती। तो Goa सरकार ने इसको बिल्कुल नकारा कि अरे ये सब ऐसा नहीं है, ठीक है। सोर्सेस का कहना है कि भाई डिस्कशंस जो हैं वो H S S, S H S holding के साथ हुए थे 2019 में, लेकिन उस समय चीफ मिनिस्टर थे मनोहर पर्रिकर और उनकी मृत्यु हो गई थी, इसके लिए ये प्रोजेक्ट जो है पूरा शेल्व हो गया। उसके बाद कुछ मीटिंग्स हुई थी, बट यूएनओपीएस का कोई भी नुमाइंदा सरकार से नहीं मिला। फॉर्मर चीफ क्या बोलते हैं यूएनओपीएस, जो फेरमो जो रिजाइन किए हैं, उन्होंने बोला कि भाई देखो 50,000 अफोर्डेबल हाउस की बात हुई थी जो भारत में बनाए जाएँगे, ठीक है, लेकिन यूनाइटेड नेशंस का डॉक्यूमेंट कहता है ना ना दुगना है भैया, 1 लाख के करीब, 1 लाख दुगना। तो इसके लिए यूएनओपीएस ने वही 60 मिलियन यूएस डॉलर दिए केंड्रिक और उनकी बेटी को, जिनका नाम है डेजी केंड्रिक, विंड फार्म के लिए, ताकि सस्टेनेबल housing प्रोजेक्ट जो है वो बनाया जा सके। और वीडियो भी एक निकाला। अब इंटरनल इन्वेस्टिगेशन जब हुआ है तो ये पता 10 मई को ट्रांजैक्शन कंप्लीट की गई, बेटा देने थे Goa को, दे दिए इनको, समझ रहे हो, ये चीज है। फिर उससे ये बोला कि क्या ये जो घर है, ठीक है, जो बनाए जाते, कौन बनाता इनको, क्या एसएचएस बनाती, बाकी स्टेट्स में भी बनते। अब गुप्ता ने एडमिट किया है कि कोई भी घर नहीं बना, क्यों? पैंडेमिक की वजह से डिस्कशंस नहीं हो पाए, और हमारे और भी प्रोजेक्ट्स हैं और हम और भी प्रोजेक्ट सरकार के साथ डिस्कस कर रहे थे, हम यूनाइटेड नेशंस के साथ काम कर रहे थे, लेकिन कोई इससे रिलेटेड प्रेस रिलीज नहीं आई, ठीक है। तो ये चीज है। फिर उसके बाद ये भी बताया गया कि जो इंफॉर्मेशन है, कितना खर्चा होगा यूएनओपीएस के प्रोजेक्ट में कितना खर्चा होगा, वो हम एजेंसी के साथ लगातार शेयर कर रहे थे मंथली बेसिस पे। ये भी यूनाइटेड नेशंस, मतलब जब यूनाइटेड नेशंस ने इन्वेस्टिगेशन की रिगार्डिंग लोन्स, तो that has not come to me, come to him. अब ये पूछा गया कि भाई देखो जो लैक ऑफ बिजनेस हुआ है, मतलब बिजनेस तो वही नहीं यहाँ पे, उस पर गुप्ता ने बोला कि भाई देखो हमने जब एसएचएस इंडिया को इन्फॉर्म किया तो बहुत सारी चीजें थी, बहुत सारे मैटर थे with regards to compliances and everything कि भाई तुमको ये भरना पड़ेगा, इतने फॉर्म है घर बनाने के लिए। तो जो भी एक्सपेंडिचर हम कर रहे थे एसएचएस इंडिया में, वो हमारी होल्डिंग कंपनी के थ्रू हो रहे थे, ठीक है। कोई भी एक्सपेंस जो है it has not done through SHS project so far, ये चीज क्योंकि कंप्लायंस ही कंप्लीट नहीं थी।
तो बाकी का जो पैसा था इन्होंने केंड्रिक को दे दिया। तो भैया ये इतना बड़ा स्कैंडल जो है वो सामने आया है। देख लो, ये सब है हिसाब किताब। कोर्स को जरूर अवेल करना। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.